जी हाँ, सही देखा आपने, सालाना बारह रुपए यानी महीने का सिर्फ एक रुपए खर्च करके आप दो लाख रुपए का बीमा कैसे प्राप्त कर सकते हैं। हम बात करने वाले हैं दोस्तों pradhanmantri suraksha bima yojana के बारे में। इसका लाभ कैसे लें, ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, ऑफलाइन आवेदन करें, सब कुछ हम डिटेल में इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो आइए जानते हैं बिना समय गंवाए। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया है मैंने, उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो इस वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। देख लीजिए, जन धन से जन सुरक्षा। दोस्तों हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस नजर आता है। ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में वेबसाइट आती है। यहाँ पे आप हिंदी पे क्लिक करके आप इसे हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे ऊपर तीन योजना मिल जाते हैं, जिसमें से बीच वाला है pradhanmantri suraksha bima yojana। आपको क्या करना है कि यहाँ पे नियम पे क्लिक करना है। यहाँ पे फिर से तीन यहाँ पे लिस्ट आ जाएंगे। आपको यहाँ पे pradhanmantri suraksha bima yojana पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे कुछ डिटेल आ जाएगा, एक पीडीएफ फॉर्म ओपन होगा। यहाँ पे इसके बारे में कुछ डिटेल आ गया है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको साफ साफ बता देना चाहता हूँ कि ये दुर्घटना बीमा योजना है, यानी कि इस योजना का लाभ तभी मिलेगा जब किसी व्यक्ति का दुर्घटना होगा। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, दुर्घटनावश मृत्यु हो जाए या फिर विकलांगता हो जाए तो ऐसे स्थिति में इस बीमा का कवर की सुविधा मिल सकती है। अदरवाइज ऐसे नेचुरल डेथ होने पे या फिर नेचुरल कुछ भी होने पे इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। 18 साल से 70 साल की एज में आप जब चाहें तब इस योजना का लाभ आसानी से ले सकते हैं। चाहे आपका एज 70 साल हो या फिर आपका एज 18-19 साल हो, कभी भी इस योजना को बाई कर सकते हैं। अगर हम बात करें तो यहाँ पे देख लीजिए, 1 जून से 31 मई तक इस योजना की जो अवधि है वो होती है, यानी कि 1 जून तक आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट के माध्यम से 12 रुपए कट जाएंगे या फिर 1 जून से पहले भी यहाँ पे कट सकते हैं। अगर हम प्रीमियम की बात करें तो प्रत्येक सदस्य जिन्होंने इस योजना के लिए एनरोल किया है वो सिर्फ 12 रुपए प्रति वर्ष उन्हें जमा कराना होगा। और ये भी 12 रुपए देख लीजिए यहाँ पे दिनांक 1 जून अथवा उससे पूर्व काट ली जाएगी। आपकी ऑटो डेबिट के माध्यम से 1 जून या फिर 1 जून से पहले यहाँ पे काट ली जाएगी। अगर हम कुछ यहाँ पे शर्तें की बात करें तो देख लीजिए, कवर की समाप्ति किन किन कंडीशन में हो सकती है। यहाँ पे आप इसे अच्छे से पढ़ लेंगे। कुछ ऐसे कंडीशन है जिन कंडीशन में इस योजना की समाप्ति हो सकती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि हम इस योजना के लिए आवेदन कैसे करें। आपको इसी वेबसाइट पे आना है। आपको यहाँ पे क्या करना है कि फॉर्म्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों सबसे पहले ये हम ऑफलाइन प्रक्रिया जान रहे हैं, बाद में हम ऑनलाइन कैसे फॉर्म के लिए अप्लाई करें ये भी हम जानेंगे। यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है pradhanmantri suraksha bima yojana पे, हम इस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाते हैं, आवेदन पत्र और दावा प्रपत्र। हम आवेदन पत्र पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे काफी सारे लैंग्वेजेस आ जाते हैं, आप अपने हिसाब से जिस भी लैंग्वेज में डाउनलोड कर, करना चाहते हैं यहाँ पे फॉर्म को आप कर सकते हैं। हम हिंदी पे क्लिक कर देते हैं, हमारे सामने ये ओपन हो जाएगा। थोड़ा इस, इसको हम माइनस कर लेते हैं, जूम माइनस कर देते हैं। देखिए हमारे सामने कुछ ऐसा ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे खाता संख्या डालेंगे, पूरा नाम, पता और मोबाइल नंबर, आधार संख्या जो भी है नॉर्मल यहाँ पे अपना डिटेल डाल देंगे। यहाँ पे जो भी इनके नियम और शर्तें हैं इसे पढ़ लेंगे। और यहाँ पे नीचे है खाता धारक के हस्ताक्षर, यहाँ पे आपको अपना यहाँ पे सिग्नेचर कर देना है, यहाँ पे डेट डालना है। और उसके बाद क्या करना है कि इस Bank को अपने ब्रांच में जहाँ पे आपका अकाउंट है अपने पासबुक और अपने Aadhar card के साथ इसको जाके जमा करा देना है।
जमा कराने के बाद आपका pradhanmantri suraksha bima yojana के लिए नाम एनरोल हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, ये तो रहा ऑफलाइन तरीका कि ऑफलाइन कैसे आवेदन करें। अब बात करते हैं कि ऑनलाइन कैसे आवेदन करें। अगर आप नेट बैंकिंग या फिर मोबाइल बैंकिंग का यूज करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नेट बैंकिंग के माध्यम से आप देख लीजिए, हम एच डी एफ सी के Bank की वेबसाइट पे आ गए हैं। यहाँ पे नेट बैंकिंग के माध्यम से आसानी से इस योजना का लाभ ले सकते हैं। देख लीजिए social security scheme through net banking, यानी कि नेट बैंकिंग के माध्यम से इसका हम लाभ ले सकते हैं। उसी तरीके से हम केनरा Bank की वेबसाइट पे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं एनरोलमेंट थ्रू, सॉरी यहाँ पे एनरोलमेंट थ्रू इंटरनेट बैंकिंग, यानी कि इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से इस योजना का लाभ आसानी से ले सकते हैं। यहाँ पे हम आईसीआईसीआई की Bank की वेबसाइट पे हैं, यहाँ पे देख लीजिए pradhanmantri suraksha bima yojana, यहाँ पे एनरोलमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लॉगिन करेंगे और उसके बाद इस योजना का लाभ ले सकते हैं। उसी तरीके से हम स्टेट Bank की वेबसाइट पे भी आके यहाँ पे आप आसानी से इस योजना का लाभ ऑनलाइन ले सकते हैं। भगवान ना करें कि कोई अनहोनी हो, लेकिन किसी के साथ कोई अनहोनी हो जाता है तो ऐसे कंडीशन में सवाल पैदा होता है कि इस योजना के जरिए हम पैसा कैसे प्राप्त करें। हम इसी वेबसाइट पे आएंगे, यहाँ पे हम फॉर्म्स पे जाएंगे और यहाँ पे pradhanmantri suraksha bima yojana पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दावा प्रपत्र है, इसको हम क्लिक करेंगे और आप जिस भी लैंग्वेज में चाहे डाउनलोड करेंगे। हम हिंदी पे क्लिक करते हैं, हमारे सामने ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। ये देखिए दावा फॉर्म है कि आप अगर यहाँ पे देख लीजिए कोई दुर्घटना हो जाता है तो 30 दिन के अंदर में इस फॉर्म को जमा भर के जमा कराना होगा, जहां पे आपका अकाउंट है, जहां पे आप इस योजना का लाभ लेने के लिए फॉर्म भरे थे। यहाँ पे अपना नाम डालेंगे, यहाँ पे पूरा पता डालेंगे, जो भी आपका नाम है, Bank का नाम, उसका शाखा जो भी है डालेंगे। यहाँ पे बीमित व्यक्ति का संपर्क विवरण जैसे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वगैरह, आधार संख्या, ये सब डालेंगे। यहाँ पे नॉमिनी का भी विवरण डालेंगे आप। यहाँ पे दुर्घटना का विवरण डालेंगे, दुर्घटना का दिन, तारीख, समय क्या था, उसकी प्रकृति कैसे हुई, मृत्यु हुई या फिर नहीं हुई, उसका कारण क्या था और चोट का क्या विवरण है, सब कुछ यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे अस्पताल वगैरह डॉक्टर का जिन्होंने नाम, पता, संपर्क उसका डालेंगे हम। यहाँ पे सब कुछ फिल करने के बाद यहाँ पे नीचे डेट डालेंगे और यहाँ पे सिग्नेचर करेंगे। अगर दुर्घटनावश मृत्यु हो जाती है तो यहाँ पे नॉमिनी का सिग्नेचर होगा और उसके बाद इस फॉर्म को जाके 30 दिन के भीतर भीतर Bank में जमा करा देंगे तो आपका फाइनली यहाँ पे रुपए मिल जाएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ pradhanmantri suraksha bima yojana के बारे में आप सब कुछ जान गए होंगे। फिर भी कोई भी सवाल हो, डाउट्स हो, कंफ्यूजन हो तो आप उसी टाइम कमेंट करें, हम जरूर रिप्लाई करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।